नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप एक पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। बहुत खूबसूरत हथेली है। आपका सूर्य का जो पर्वत है आपके बारे में टोटली सब कुछ बता रहा है, लेकिन सबसे पहले मैं आपके केतु पर्वत की तरफ जाऊंगा और सेकंड में मैं आपके सूर्य पर्वत की तरफ आऊंगा, जो वर्तमान को और भविष्य को पूरी तरह से साफ दर्पण की तरह दिखा रहा है और उसी से आपको अपने जीवन के सारी चीजें समझ समझ में आ जाएंगी। क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और किस वजह से जो है वर्तमान में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, संघर्ष है, आगे कैसा रहेगा, वो सब कुछ सूर्य पर्वत अपने आप सारी परतें खोल के रख रहा है। मणिबंध का क्षेत्र इसको केतु कहते हैं और ये बैक टू फ्यूचर को बताता है, हमारा हमारे डेस्टिनी का मालिक है। क्योंकि राहु जो ये भाग है और केतु जो ये भाग है, ये एक ही राक्षस के दो हिस्से हैं। ये सिर है, ये देख सकता है, तो इसलिए ये आगे की सोच को बताता है, और ये धड़ के नीचे का भाग है, ये देख नहीं सकता है, ये केवल खोजता है और अनुभव के आधार पे चलता है, लेकिन ये मुक्ति है। और जीवन का जो अंतिम और महालक्ष्य होता है वो मुक्त होना ही होता है, मोक्ष की प्राप्ति करना ही होता है। इसलिए इसको बैक टू फ्यूचर भी कहा गया है और इसीलिए इसको जो है मोक्ष का कारक भी माना गया है। इसमें जो ये पहली रेखा बन रही है ये आपके स्वास्थ्य को दर्शाती है, आपके आरोग्य को दर्शाती है और आपकी तंदुरुस्ती को दिख, दिखाती है। ये अच्छी है, बहुत शानदार स्थिति में है, आगे इसमें बहुत अच्छे निखार आ रहे हैं। तो चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं दिखाई दे रही है। आप निसंकोच रहें, चिंता से विमुक्त रहें। या जीवन को कोई चीज़ संकट में डाल डाल जाए, ऐसा कोई संकट नहीं दिखाई दे रहा है। छोटी मोटी परेशानियां तो जुकाम भी लगता है, मौसमी बीमारियां भी होती हैं, उम्र से संबंधित परेशानियां भी होती हैं, उनको छोड़ा जाए तो चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, आप बेहतरीन अवस्था में रहेंगे।
दूसरी जो रेखा है, ये रेखा धीरे धीरे डेवलप हो रही है और यहाँ से जो है आगे की ओर जा रही है, लेकिन थोड़ा सा इसमें कमी है, ठीक है ना। ये करियर और धन की रेखा के साथ जो है अपनी चीज़ों को बताती है और ये भी एकाएक हृदय रेखा में अटकी हुई है, आगे नहीं बढ़ पा रही है। इन दोनों चीज़ों में कमी है और इसके कारण चाहे आपका करियर का मामला हो, चाहे आपका धन का मामला हो, इसमें आप स्टेबल नहीं हो पा रहे हैं। और अभी कम से कम ढाई वर्षों का समय आपके लिए ये चीज़ें बता रहा है, लेकिन उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे ठीक होने बैठ रही हैं। लेकिन तब तक क्या ऐसा ही रहेगा? नहीं, मैं आपको कुछ बेहतरीन उपाय दे रहा हूँ, विधि पूर्वक करिएगा, यकीन मानिएगा जीवन में स्थिरता आनी शुरू हो जाएगी। ठीक, तीसरी लकीर आपकी ये है, ये भी धीरे धीरे डेवलप हो रही है, अभी पूरी नहीं हुई लेकिन हो रही है, उदयमान की स्थिति में है। ढाई से तीन वर्षों के बाद ये अपना फल अच्छे रूप में देना शुरू करेगी और ये लकीर है आपकी सुख की रेखा। ये जितनी ज़्यादा डेवलप होगी उतना ज़्यादा इसका प्रभाव जीवन पर पड़ेगा। निश्चित रूप से आपको अपने जीवन काल में अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख निश्चित तौर पे मिलेगा। गारंटेड है, लिखा हुआ है, आपकी हथेली की रेखाएँ बता रही हैं। अब यहाँ पे देखेंगे बहुत सारी रेखाओं का जाल बन रहा है, इसे अच्छा नहीं माना जाता है, विशेषकर मणिबंध क्षेत्र में। इसका मतलब है अभी तकरीबन दो से सवा दो या ढाई वर्षों तक कोई ना कोई चिंता आपके जीवन में रहेगी, संघर्ष भी आपके जीवन में रहेगा और थोड़ा सा उतार चढ़ाव भी बना रहेगा। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रहा है, लेकिन आगे जाके चीजें बेहतरीन होगी। अब चलते हैं हम, थोड़ा सा एक चीज का आपको ध्यान रखना है उसकी तरफ, उसके बाद सूर्य पर्वत की तरफ। अब यहाँ पे जो है ये आपका अंगूठा है, एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। ये अच्छी चीज है। ये यहाँ पे नुकीला है तो इच्छा शक्तियां बेहतरीन हैं और जिस व्यक्ति की इच्छा शक्ति बढ़िया होती है वो कार्य ऐसे करता है, तभी वो कार्य करता है कि इच्छाओं की पूर्ति हो। कार्य के प्रति जिद्द है और ये बेहतरीन परिणाम देगी, ये भी दिखाई दे रही है। लेकिन आप पहले पोरवे को देखेंगे और दूसरे पोरवे को देखेंगे, इसमें बहुत बड़ा अंतर है, थोड़ा मोड़ा नहीं है, बहुत बड़ा अंतर है।
और यही चीज़ है, इससे आपको संभल के चलना है। ये चीज़ बताती है कि आप अपना नुकसान अपनी जल्दबाजी में कर सकते हैं या करते भी होंगे। निर्णयों के कारण ऐसे लोगों का नुकसान होता है। आपको बड़ा सोच समझकर जीवन में निर्णय लेना है, ठीक है ना। ऐसे लोगों के लिए 36 वर्ष है, बयालीसवां वर्ष है और छप्पन वर्ष की आयु में चीज़ें ठीक होती हैं। तो आपकी 36 भी गई, बयालीस भी गई। अब जो बेहतरीन चीज़ें दिखाई दे रही है छप्पनवें वर्ष की आयु में दिखाई दे रही है, जो सब कुछ एक एक्चुअल अवस्था में आके खड़ा होगा, जिसको कहते हैं पूर्ण भाग्योदय, वो छप्पनवें वर्ष में है। आपका शुक्र स्पष्ट बताता हुआ नजर आ रहा है। फिर शुक्र क्या फल दे रहा है देखिएगा। एक तो शुक्र एक सही स्थिति में उभरा हुआ है, तेजोमय स्थिति में है, तो निश्चित तौर पे आपको भी ये तेजस्वी बना रहा है। अपने को मेंटेन रखेंगे, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देंगे, अपने को सज संवार कर हमेशा रखेंगे और नई चीज़ों के प्रति बहुत ज़्यादा रुझान रहेगा। चाहे नया फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हों, मार्केट में नई प्रकार की चीज़ें हों, और भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा आपका, चाहे लग्जरी जीवन हो चाहे अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो, इसकी तरफ आकर्षण रहेगा। और इसके लिए आप निश्चित तौर पे बहुत ज़्यादा मेहनत भी करेंगे, प्रयास भी करेंगे और शुक्र के कारण ये चीज़ें प्राप्त भी होंगी। दूसरा देखेंगे तो वर्टिकल लाइनें बहुत ज़्यादा है, अपने कार्य के प्रति जुझारूपन आपके अंदर है और बना रहेगा। जिस कार्य को आप हाथ में लेंगे जब तक पूरा नहीं हो पाता तब तक उस चीज़ को छोड़ेंगे नहीं। दूसरी बात है, शुक्र धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है निश्चित रूप से, लेकिन 56 ईयर से ये ज़्यादा फल देगा। मैं छप्पनवें वर्ष से इसका फल बता रहा हूँ। छप्पनवें वर्ष से देखेंगे तो ये आपको ग्लैमर की तरफ ले जा रहा है, ग्लैमर की दुनिया में ले जाता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आपके पास ग्लैमर होगा, नाम और यश दिलाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये आपको चकाचौंध की तरफ ले जा रहा है, आप चकाचौंध रहेंगे। और जो आपके अंदर कला है, जो आपका सौंदर्य है, जो आपकी सुंदरता है, वो निखर कर सामने आएगी और जो आपका सुखद जीवन है वो उभर कर आता हुआ दिखाई दे रहा है। हर प्रकार की या हर प्रकार की जो परिस्थितियां होती हैं उनको हैंडल करने की जो ताकत है इस शुक्र के कारण आपके पास बनी रहेगी।
ठीक, ये चीजें आपका शुक्र बता रहा है। दूसरी बात देखेंगे, शुक्र में अभी देखो तो ये यहाँ पे नुकीला है और जाल बहुत है इस पे, देख रहे हैं आप। ये जाल क्या बताता है? शुक्र का जाल ये मानसिक चिंताओं को देता है, मानसिक परेशानियों को। किसी चीज को लेके व्यक्ति बहुत ज्यादा सोचने बैठ जाता है, जब चिंताएँ करने बैठ जाता है जब, और डीपली उसमें जाके घुस के जो है तनाव की स्थिति क्यों पैदा होती है, तब ये रेखाएँ शुक्र पर्वत पे उभरती हैं। जब बहुत ज़्यादा व्यक्ति मेहनत करता हो, परिश्रम करता हो और फिर भी अभाव की स्थिति रहती हो, तो शुक्र पर्वत पे इस प्रकार की चीज़ें आती हैं। लाख कोशिश करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जब पूरी तरह से सुख की प्राप्ति नहीं होती है, तब इस प्रकार की शुक्र में रेखाएँ आती हैं। और बहुत ज़्यादा रेखाओं का आने का मतलब होता है व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच में गुजर रहा है। ये इस चीज़ को दर्शाती हैं, मानी जो सुख है वो जीवन में नहीं है। कुल मिला के ये बात को जो है शुक्र बताता है। इसके लिए क्या करेंगे देखिएगा, सबसे बड़ी चीज है इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया। ये क्रिया इस चीज को एक बैलेंस अवस्था में लाती है और इसके जो सही परिणाम है वो देती है। छप्पनवें वर्ष से देखें आपकी हथेली में यहाँ पे एक शानदार लकीर उभर रही है और इसका जबरदस्त फायदा आपको मिलने वाला है, ये स्पष्ट बता रहा है। और इसका फायदा दो ढाई वर्षों से ही मिलने बैठ जाएगा और बहुत अच्छे रूप में मिलने बैठ जाएगा। कहीं ना कहीं आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलेगा, इतने अच्छे रूप में मिलेगा कि आपको लगेगा कि यार मेरे ऊपर साक्षात भगवान की वास्तविक कृपा है, अनुभव भी करेंगे। दूसरा, जो आपके अंदर अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, उसका इस्तेमाल आप भरपूर कर पाएँगे। जो आपके अंदर सोचने की, जो आपके अंदर समझने की ताकत है, इसका इस्तेमाल करेंगे और बहुत बड़ी सफलता हासिल करेंगे। ऐसा भी व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का आप सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व भी अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली नजर आएगा। और आपको निश्चित रूप से यहाँ पे अगर हम देखें इस प्रकार की जो साइन पड़ रहे हैं, मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग हैं आपकी हथेली में, अपने घर का भी है, उसके अलावा प्लॉट के भी योग हैं।
चाहे एक ही प्लॉट हो और एक घर हो, लेकिन होगा मल्टीपल होगा। एक घर होगा, एक जो है ऐसे थोड़ा बागवानी के लिए होगा, लेकिन मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग है निश्चित तौर पे स्पष्ट दिखा रहा है ये। और आपको किसकी पूजा करनी है, आपकी हथेली के अनुसार अगर हम देखें तो चाहे आपके पंच तत्व हों जिन्हें पंचभूत कहते हैं या फाइव एलिमेंट कहते हैं, चाहे आपके शरीर के सातों चक्र हों, चाहे आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हों, पांच कर्म इंद्रियां हों, इनके अनुसार आपको पवन पुत्र हनुमान की भक्ति करनी चाहिए, उनको इष्ट मान के उनका पूजन करना चाहिए। और अपनी पूजा में रोज एक लाइन जरूर बोलनी है, संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमंत बलबीरा। इस लाइन की इतनी बड़ी पावर है कि निश्चित तौर पे आप देखेंगे, आप जीवन में चाहे कितनी भी बड़ी परेशानी है, हंसते हंसते उस परेशानी को पार कर लेंगे। आपको लगेगा ही नहीं कि मेरा जीवन में कोई परेशानी है। एक जादुई तरीके से आपका जीवन हनुमान जी बदल के रख लेंगे। कौन सो संकट मोर गरीब को जो तुम सो नहीं जात है टारो। ठीक है ना, ये है हनुमान की पावर। लेकिन उतनी ही पावर लेना जितना तुम जो है उसको पचा सकते हो। मन से, तन से, प्रभु से से वह पूरा समर्पण रख लेना, निश्चित ही जो है जीवन में बहुत बड़ी दिव्यता आपको नजर आएगी। अब चलते हैं हम सूर्य पर्वत पे। ठीक, बड़ा कुछ कह रहा है आपका सूर्य, जबरदस्त चीजों को जो है सूर्य बताता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। और कौन है सूर्य, ये देखिएगा, ये रिंग फिंगर है, इसके नीचे का भाग ये सूर्य है। अब यहाँ पे देखेंगे सूर्य में एक लकीर आ रही है ये, और इस तरह मुड़ रही है, मनी ठीक तो आ रही है, शानदार है, लेकिन बुध की तरफ मुड़ती हुई दिखाई दे रही है। अब ये आपके वर्तमान समय को बता रही है, ये बता रही है कि आप अपने जीवन काल में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान आता है लेकिन परेशानी भी साथ-साथ आ जाती है, और ऐसा लग रहा है मानो आपकी परेशानियां जैसे ख़त्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे ख़त्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं।
अब इस चीज़ को ठीक बहुत ज़रूरी है ठीक करना। और साथ साथ में अगर आप देखेंगे, आपका सूर्य यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउन जा रहा है और इसका दोहरा प्रभाव आपके जीवन पर पड़ रहा है। जितना प्रयास आप कर रहे हैं, उन प्रयासों में आपको सफलता की प्राप्ति नहीं हो पा रही है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही हैं। जो परिश्रम आप कर रहे हैं, जो मेहनत आप कर रहे हैं, उनका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। अगर मैं कहूँ एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है, तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। और देखिएगा, सूर्य जब इस प्रकार से होता है और व्यक्ति अगर व्यापार में जाता है, तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश उसको नहीं मिल पाता है, वो वो ब्रांड बनकर नहीं उभर पाता है जिसके लिए उसने खपा लिया हो चीज़ों को। अगर ऐसे में व्यक्ति नौकरी भी करता है तो वो ग्रोथ उसको नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। इसका कारण है आपका रूटीन। स्पष्ट आपकी हथेली बता रही है कि आपका रूटीन एक मैनेज अवस्था में नहीं है, आपका रूटीन बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है, जिस कारण आपके शरीर के सातों चक्र भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है और इसका प्रभाव आपके जीवन के निश्चित ही तमाम आयामों पे पड़ रहा है। जहां आपकी शारीरिक सेहत, आपकी जीवन की खुशहाली, आपके जीवन का उत्साह, आपके जीवन की ऊर्जा, इन चीज़ों में विघटन की स्थिति आ रही है, इसका पूरा सुख नहीं मिल पा रहा है। आपको क्या करना चाहिए? एक दिव्य सूर्य क्रिया मैं ऑडियो के माध्यम से दे रहा हूं और सूर्य उपासना दे रहा हूं। ये आपको बेहतरीन तरीके से करना है। अगर आप वास्तव में दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं, सूर्य उपासना करते हैं, तो धीरे धीरे इसका फायदा आपको जरूर होगा। जहां सूर्य उपासना से आपके कार्यों में विस्तार होगा, आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी, वहाँ दिव्य सूर्य क्रिया से आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे और उसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित ही पड़ेगा।
जहाँ आपकी शारीरिक सेहत बेहद अच्छी होगी, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन सहजता से चलेगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ होंगी। देखिए, देना हमारा काम है, बताना हमारा काम है, लेकिन करना आपका काम है। हथेली पड़ने से कोई जो है चमत्कार नहीं होता है। आपको जो उपाय दिए जाते हैं वो अगर उसी विधि के अनुसार किए जाएं, मन से किए जाएं और उतने ही किए जाएं जितने उपाय दे रखे हों, उसमें एडिशनल कुछ ना जोड़ा जाए, तो यकीन मानिएगा जीवन में इसका एक जादुई तरीके से प्रभाव पड़ता है। अब यहाँ पे देखेंगे एक रेखा इस तरह से आ रही है और यहाँ पे एक बहुत बड़ा त्रिकोण बन रहा है। और ध्यान से देखिएगा, एक छोटा सा जो है त्रिकोण यहाँ पे भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पे इस प्रकार से चतुष्कोण बन रहा है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे भी कुछ त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी नहीं, ठीक है ना। अब ये त्रिकोण बता रहा है आपको, निश्चित ही आपको इसका फायदा आपको 56 ईयर से होगा, ठीक है ना। अगर चौवनवें वर्ष तक आपका घर बन गया, ठीक है, नहीं तो छप्पनवें वर्ष में तो आपको अपनी गाड़ी और अपने घर का निश्चित ही सुख मिलने वाला है। यकीन मानिएगा, ये इसी का द्योतक है। दूसरा ये त्रिकोण बता रहा है 56 ईयर से ये अपना जबरदस्त प्रभाव छोड़ेगा। इसका मतलब है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होने वाला है, कला का पारखी होगा, सिद्धहस्त होगा और सूर्य पर्वत पर ये निशान धनी होने की सूचना देता है। संभव है, असंभव नहीं है। करोड़पतियों की सूची में आप अपना स्थान बना लेंगे। चाहे पैतृक रूप से कितने भी निर्धन हो, आर्थिक संपन्न ना भी हो, तो भी आप अपनी प्रतिभा के बल पर अच्छा खासा धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को हासिल करेंगे, यकीन मानिएगा। दूसरा ये चतुष्कोण बता रहा है कि मल्टीपल सिटी के व्यापारी होंगे, व्यापार बहुत अच्छा होगा और मल्टीपल सिटी में आपका व्यापार होगा। ये त्रिकोण बता रहा है कि आपके व्यापार में बहुत बड़ी वृद्धि छप्पनवें वर्ष से आपको हासिल होगी। ये लाइन बता रही है कि निश्चित रूप से यकीन मानिएगा आपको हो सकता है विदेशों से भी जो है धन का आगमन हो, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रहा है। एक त्रिकोण जो है अगर हम देखें यहाँ पे भी बन रहा है, लेकिन इसमें शनि का प्रभाव पड़ रहा है। ये प्रभाव अपने आप बता रहा है कि देखिएगा अध्यात्म की तरफ जो है आपका रुझान बहुत अच्छा रहेगा और इसको आप बखूबी समझ भी पाएंगे। ये था आपका सूर्य जो बहुत कुछ कहता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कुछ चीज़ों पे और प्रकाश डालें। ये लाइन आपकी बहुत अच्छी तरह से आ रही है, ये व्यापार की रेखा है। निश्चित तौर पे जो है आयुष बहुत अच्छा रहेगा, सफलता मिलेगी ही मिलेगी, ये कह रही है। और व्यवसाय में बड़ी तप, तरक्की आपको छप्पनवें वर्ष से मिलेगी। बोलने के ढंग के कारण भी जीवन में आप धन कमाएंगे। ये रेखा डेवलप है और चंद्रमा कमजोर है, तो निश्चित तौर पे जल का सेवन ज़्यादा करें। खाना खाने के बाद कोई प्रॉब्लम ना हो तो गुड़ का सेवन करें, अन्यथा पेट से संबंधित परेशानियां आपको घेर सकती हैं और इसका खामियाजा थोड़ा सा जो है भुगतना पड़ सकता है, इस बात का ध्यान रखें। यहाँ पे अगर हम देखते हैं जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई पीछे की ओर जा रही है। ये जरूरी नहीं है कि पैतृक स्थान से बाहर ही तरक्की मिलेगी, पैतृक स्थान में भी तरक्की मिल सकती है, लेकिन जो उपाय दे रहा हूँ उनको विधिवत तरीके से करेंगे तो। इस प्रकार की चीज़ें अगर आप देखेंगे यहाँ पे स्पष्ट रूप से दिख रही है। ये सारी चीज़ें इस बात का द्योतक है कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे अध्यात्म और धर्म में आपकी अच्छी खासी रुचि बढ़ेगी और आपको आगे आने वाले समय में यात्राओं का लाभ भी मिलेगा। यहाँ पे अगर देखेंगे एक रेखा इस तरह से आ रही है, एक रेखा धीरे से इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है। ये भी स्पष्ट बता रहा है 56 उम्र से लेके 50, 60 उम्र के बीच में आप फिर से जो है एक बड़ी भूमि लाभ जो है आपको हासिल होगा, ये स्पष्ट दिखाता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से एक रेखा चलकर इसमें जा रही है और इससे आके रेखा आगे बढ़ रही है। निश्चित रूप से आपको हो सकता है अपने क्षेत्र से बाहर से भी जो है धन का लाभ मिलने वाला ही, ये स्पष्ट बता रहा है। और जिस तरह से ये रेखा बनती हुई दिख रही है, विदेश यात्राओं से संबंधित योग भी बना रहा है। यहाँ से करियर और धन की रेखा इस तरह से आ रही है, करियर हृदय रेखा पे मिल रही है।
भावनाओं में आके और जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला ना ले, या आप अपनी डेवलपमेंट को, अपनी प्रोग्रेस को बाधित कर सकते हैं, इसका ध्यान रखें। आपके कार्यों में रुकावटें आ सकती है। इस रेखा के पूरे होने पे जो यहाँ पे ये मनी ट्रायंगल बन रहा है, इसका लाभ होगा और धन के मामले में आप अच्छा संचय कर पाएंगे। इस प्रकार की धन की कोठरी ये दिखाई दे रही है। एक रेखा इधर से आ रही है, निश्चित तौर पे आगे जो है मंगल का प्रभाव पड़ने के कारण धन में अच्छी खासी वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। आपकी महत्वाकांक्षाएं बहुत अच्छी दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं बहुत आगे बढ़ने की सोच भी रहेगी। क्रिएटिविटी बहुत अच्छा है, दिमाग से बहुत अच्छा कार्य करेंगे, इसका लाभ होगा। लीडरशिप की क्वालिटी अच्छी रहेगी, मेहनती बहुत अच्छे रहेंगे, यश पाने की इच्छा बनी रहेगी और कहीं ना कहीं जो है कम्युनिकेशन स्किल शानदार स्थिति की बनी रहेगी और व्यापार में बड़ा लाभ आपका होता हुआ दिखाई दे रहा है। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। अपने क्षेत्र में इस प्रकार की नॉलेज रखेंगे कि उसकी टीचिंग तक दे सके। परिवार की तरफ से थोड़ा सा सत्रह अठारह महीने तो कोई ना कोई चिंता थोड़ी सी बनी रहेगी। अभी साधारण अवस्था में है, आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो थोड़ा सा जो है सामान्य व्यक्तित्व की तरफ ये आपको ले जा रहे हैं। भगवान विष्णु की मन से आराधना करते रहे। कभी-कभी बेवजह की चिंताएं दे रहा है शनि, या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें पैदा कर रहा है, थोड़ा सा जो तनाव को पैदा करवा रहा है। बुध पे खड़ी रेखाएं अपने आप में बता रही हैं, व्यक्ति के अंदर सेवा भाव रहेगा, निश्चित रूप से व्यापार की समझ बहुत अच्छी रहेगी और बुढ़ापा काल शानदार गुजरेगा। अपने हाथ का पैसा अंतिम समय तक अपने पास रहेगा। वाणी की ताकत बेहतरीन है, कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहने वाली है, इसके बल पे सफल होंगे। चंद्रमा खराब दिखाई दे रहा है, कई बार मन गड़बड़ रहता है, मानसिक परेशानी रहती है, कई बार इमोशनली व्यक्ति परेशान हो सकता है, थोड़ा कार्यों में मन नहीं लग सकता है, मन भटक सकता है, उदास हो सकता है या बेचैनी की अवस्था में आ सकता है। थोड़ा पेट का ध्यान रखें, नींद आने में दिक्कत आ सकती है, थोड़ा इसका ध्यान रखें। पानी का जितना ज़्यादा हो सके सेवन करें, बहुत अच्छा लाभ होगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।